नमस्कार दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका फिर से स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी खबरें होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थी जीवन के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी खबरें हैं। जो सबसे पहली खबर है वो है लिखित परीक्षा के 16 प्रश्नों पर आपत्तियाँ। विद्यार्थियों ने कुल 16 प्रश्नों पर आपत्तियाँ अभी तक कर चुके हैं विद्यार्थी, और इस बार के जो साक्ष्य दिए हैं विद्यार्थियों ने इसमें लिखा है कि वो साक्ष्य परिषदीय पुस्तकों से ही दिए हैं, जो पुस्तकें कक्षा छः से लेकर के आठ तक या कक्षा एक से लेकर के पाँच तक के विद्यालयों में पढ़ाई जा रही हैं। और इसमें लिखा है कि इस बार जो है इसे खारिज करना विशेषज्ञों के लिए आसान नहीं होगा। कुल मिलाकर ये क्वेश्चन आ सकता है आगे कि ऐसी पुस्तकों में क्यों लिखा है और ये पुस्तकें पढ़ाई ही क्यों जा रही हैं अगर इनमें गलत लिखा है। यहाँ पर लिखा है कि एक अभ्यर्थी की माने तो नाथ पंथ के प्रवर्तक का नाम कक्षा छः की किताब में मत्स्येंद्र नाथ व गोरखनाथ दोनों लिखा है। उसका कहना है कि जब बच्चों को यह पढ़ाया जा रहा है तो गोरखनाथ का नाम खारिज कैसे किया जा सकता है। इस तरीके के कुछ प्रश्न और भी हैं, तो इन विद्या इन प्रश्नों पर जो है विशेषज्ञों को इसका जवाब देना होगा या तो इन दोनों विकल्पों में नंबर देना होगा। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो उत्तर होगा वो विशेषज्ञ जो कह देंगे वही माना जाएगा, पुस्तक के बारे में भी ऐसा कोई निर्णय नहीं आया है। देखते हैं अब आगे क्या होता है। ज़्यादा तो नहीं, लेकिन यह अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जो परीक्षा नियामक कार्यालय है ये अब किसी विवाद में नहीं पड़ना चाहता है और अगर तथ्य सही होंगे तो आपत्ति स्वीकार की जाएगी और आपत्ति संशोधित की जाएगी। दोस्तों अब फिर से एक बड़ी खबर है आप लोगों के लिए बहुत अच्छी कि प्रदेश में प्रतिवर्ष होगी टीईटी और शिक्षक भर्ती परीक्षा। हर साल जो है शिक्षक भर्ती परीक्षा होगी। दोस्तों ये जो शिक्षकों की भर्तियां हो रही हैं, मैंने कई वीडियो में और अक्सर आप लोगों को बताता रहता हूं कि ये जो भर्तियां हैं ये केवल और केवल शिक्षा मित्रों के द्वारा रिक्त की हुई सीटें हैं और जो भी अध्यापक रिटायर हुए विगत वर्षों में उनके जो बहुत सारे पद खाली हैं। एक अनुमान के मुताबिक लगभग ढाई लाख पद प्राथमिक शिक्षक के 2018 तक खाली थे, तो उसी को भरने के लिए यहाँ पर चर्चा हो रही है। अखबार में छपा हुआ है कि प्रदेश में प्रतिवर्ष होगी टीईटी व शिक्षक भर्ती। प्रदेश में शिक्षक पात्रता परीक्षा और शिक्षक भर्ती प्रतिवर्ष की जाएगी। बेसिक शिक्षा विभाग ने संघ लोक सेवा आयोग की प्रशासनिक भारतीय प्रशासनिक सेवा परीक्षा की तर्ज पर टीईटी और शिक्षक भर्ती भी प्रतिवर्ष निर्धारित माह में कराकर अप्रैल तक शिक्षकों की कमी दूर करने की योजना बनाई है। विभाग के अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार ने इसकी कवायद शुरू कर दी है और प्रभात कुमार ने कहा है कि इस व्यवस्था के लागू होने के बाद प्रतिवर्ष मार्च तक शिक्षकों का चयन करके अप्रैल तक उनको स्कूल में नियुक्ति दे दी जाएगी। और यहाँ पर लिखा हुआ है कि अक्टूबर नवंबर तक टीईटी परीक्षा की तैयारी, तो हर साल अक्टूबर और नवंबर में टीईटी की परीक्षा होगी। आपकी अगली टीईटी भी अक्टूबर के माह तक होगी। नीचे लिखा सूत्रों का कहना है कि विभाग इस वर्ष अक्टूबर नवंबर तक टीटी परीक्षा कराने की तैयारी कर रहा है। टीटी के बाद करीब पैंसठ हजार से अधिक पदों पर सहायक अध्यापकों की भर्ती सरकार करेगी और मार्च तक नियुक्ति दे देगी। तो दोस्तों, इस वर्ष फिर से पैंसठ पैंसठ हजार की इस तरीके से भर्तियाँ हर साल आपके लिए आएंगी। इसलिए जिन विद्यार्थियों का इस बार नहीं हो पाया है वो निराश मत हों। बीएड वालों को भी अनुमति दे दी गई है और कुल मिलाकर के काफ़ी मात्रा में विद्यार्थियों को रोजगार मिलने वाला है। दोस्तों, एक बात और, अगर आप लोग इस चैनल में नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लोग पहले से ही सब्सक्राइब कर रखे हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दें, जिससे मैं आप लोगों को इसी तरीके के और अधिक वीडियो बना सकूं। आप लोग वीडियो देखते तो हैं मगर लाइक नहीं करते हैं। इसके बाद में जो अगली सूचना है वो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की है, जिसके बारे में मैं आप लोगों को बता ही चुका हूं कि सरकार इस भर्ती को कंप्लीट करवाएगी और करवा के रहेगी। पिछली भर्ती में भी मैंने बताया था और मैंने आप लोगों से भी कहा था कि इस भर्ती को लटकाइएगा मत, फंसाइएगा मत और इस भर्ती को पूरा होने दीजिए। और ये भर्ती भी आपकी समय से रिजल्ट आएगा और समय से परिणाम आएगा, उसी के बारे में ये सूचना छपी हुई है। इसमें लिखा है कि बेसिक शिक्षा विभाग ने उनहत्तर हजार सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को 15 फरवरी तक स्कूलों में नियुक्ति की तैयारी की है। अपर मुख्य सचिव प्रभात कुमार ने बताया कि 22 जनवरी को सहायक अध्यापक भर्ती लिखित परीक्षा का परिणाम जारी करने के साथ ही जिलों में सहायक अध्यापकों की नियुक्ति का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। 15 फरवरी तक सभी जिलों में भर्ती की कार्रवाई पूरी करके नियुक्ति पत्र देने की योजना है। दोस्तों, आप लोग सभी डॉक्यूमेंट्स तैयार कर लीजिए, बहुत कोई मौका नहीं मिलने वाला है, बहुत जल्दी नियुक्ति करवा दी जाएगी। डॉक्यूमेंट्स में क्या-क्या लगेगा मैं एक दो घंटे बाद एक वीडियो अपलोड करूंगा। जो डॉक्यूमेंट्स अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में, में लगे थे उन पूरी बातों को बताऊंगा, किस तरह से फाइल लगानी है, किस तरीके से क्या करना है। खैर, इसमें देखते हैं क्या सूचना लिखी हुई है। इसमें लिखा है कि 15 फरवरी तक सभी जिलों में भर्ती की कार्रवाई पूरी करके नियुक्ति पत्र देने की योजना है। यह पहला अवसर होगा जब एक साल में कम समय में बेसिक शिक्षा विभाग में 1 लाख से अधिक सहायक अध्यापकों की नियुक्ति हो सकेगी और तो आप लोगों की जो भर्ती है वो कंप्लीट हो जाएगी। और इसमें लिखा है कि शिक्षा मित्र विरोध में उतरे सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा में तय कट ऑफ का शिक्षा मित्रों ने विरोध किया है। उत्तर प्रदेश दूरस्थ बीटीसी शिक्षक संघ के अनिल यादव के अध्यक्ष अनिल यादव ने कहा कि सामान्य के लिए पैंसठ और आरक्षित वर्ग के लिए साठ प्रतिशत कट ऑफ तय करने से शिक्षा मित्र भर्ती से वंचित हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि शिक्षा मित्र इसके खिलाफ उच्च न्यायालय में याचिका दायर करेंगे। संयुक्त सक्रिय शिक्षक शिक्षा मित्र समिति के संयोजक दुष्यंत चौहान ने कहा कि कट ऑफ ऊंची रखकर शिक्षा मित्रों के साथ कुठाराघात किया है। कट ऑफ को ऊंचे ऊपर रखने से सुप्रीम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से कोई न्याय नहीं मिलने वाला है, क्योंकि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के आर्डर अगर देखें शिक्षक भर्तियों से संबंधित तो किसी में भी गुणवत्ता के संबंध में यानी गुणवत्ता के विरोध में कोई आर्डर अभी तक हाईकोर्ट ने नहीं दिया है, इसीलिए शिक्षा मित्रों को बाहर किया गया था और समय-समय पर हाईकोर्ट निर्देश भी देता रहता है। इसके बाद में कुछ सूचना है सी टी ई टी से संबंधित है। सी टी ई टी दो हज़ार अठारह की अगर कैलकुलेशन सीट देखना चाहते हैं तो पाँच सौ रुपये का ड्राफ्ट बनवा के पाँच सौ रुपये उसकी फीस है, उसको दे करके आप लोग अपनी ओ एम आर सीट सब कुछ आपको दोबारा मिल जाएगा और आप लोग उसको क्रॉस चेक कर सकते हैं। ये नीचे दिया हुआ है कि जो एड्रेस है जहाँ पर ड्राफ्ट भेजना है, लिखा है कि अपने ड्राफ्ट के पीछे रोल नंबर, नाम, पिता, नाम पता लिखना जरूरी है। और ये आवेदन C T E T unit C B S E P S one two I P extension Patparganj Delhi, और ये उसका एड्रेस लिखा हुआ है, पिन कोड है और वेबसाइट भी दी हुई है। यहाँ पर आप लोग भेज दीजिए और अपना ओ एम आर इत्यादि कैलकुलेशन सीट देख सकते हैं। और सी टी ई टी की जो मार्कशीट है इस बार घर पे नहीं भेजी जाएगी, वो डिजी लॉकर से आएगी। इसके बारे में ये प्रेस विज्ञप्ति भी दिया हुआ है। आप लोग किसी भी साइबर कैफे वाले के पास जा कर के भी निकलवा सकते हैं, लेकिन अपनी ही ईमेल आईडी दीजिए और अपना आधार कार्ड का नंबर इत्यादि दे करके वेरीफाई होगा, उसके बाद में आपको सी टी ई टी की मार्कशीट मिल जाएगी, डाउनलोड कर सकेंगे। इसके बाद में एक और सूचना है कि जो सिविल कोर्ट स्टाफ के लिए जो आवेदन मांगे गए थे इलाहाबाद हाई कोर्ट से, उसकी परीक्षा की डेट आ गई है। Group D, group C, stenographer और ड्राइवर इत्यादि की पोस्टें थीं, तो जो इनका एग्जाम है वो एग्जाम होगा, यहाँ पर लिखा हुआ है बीस, इक्कीस और उन्नीस जनवरी को डेट लिखी हुई है। और इसके जो एडमिट कार्ड हैं वो बारह जनवरी से आ जाएंगे और बहुत जल्दी ये परीक्षा हो रही है। इलाहाबाद हाई कोर्ट में परीक्षाएं तो बहुत जल्दी होती हैं, लेकिन रिजल्ट बहुत देर में आते हैं और उससे भी देर में परिणाम आते हैं। दोस्तों इसके बारे में बाद एक और सूचना है, railway group D, railway group D की आंसर की हो सकता है कि आज आ जाए, आज जारी हो सकती है ग्यारह जनवरी को। ये हिंदुस्तान पेपर है, हिंदुस्तान पेपर में लिखा हुआ है और इसमें लिखा है कि RRB GROUP D की जो परीक्षा हुई थी सीबीटी, उसकी जो उत्तर कुंजी है वो ग्यारह जनवरी को जारी हो सकती है। जो उम्मीदवार सीबीटी में पास होंगे उन्हें पीईटी परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक उत्तर कुंजी जारी होने के करीब पंद्रह दिनों बाद रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा, यानी ग्यारह, पंद्रह, छब्बीस, छब्बीस जनवरी तक आपका परिणाम आ जाएगा रेलवे ग्रुप डी का। ये प्रोसेस लिखा हुआ है, प्रोसेस विद्यार्थियों को पता चल ही जाएगा। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की अपडेट। अगर आपको ये अपडेट्स अच्छी लगती हैं तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप लोग कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं और लगातार अपडेट प्राप्त करने के लिए आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, कमेंट बॉक्स में दे दूंगा। शुक्रिया।